Hello student, welcome to my YouTube channel Excellent Success Group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 9 में chapter 4 linear equation in two variable के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 1 में बोला गया है the linear equation 2x - 5 7 has unique solution होंगे, टू सॉल्यूशन होंगे या इन्फाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन होंगे या नो सॉल्यूशन होंगे। हमें जो गिवन इक्वेशन दे रखी है 2x - 5y = 7। देखो अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ और x की वैल्यू रखने पर हर बार मैं x और y की वैल्यू अगर हर बार एक जैसी आती है तब तो होगा यूनिक सॉल्यूशन, ठीक है। सिर्फ x और y की दो ही वैल्यू आती है तो टू सॉल्यूशन, और हर बार अलग अलग आंसर आते हैं तो इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन होंगे। नो सॉल्यूशन मतलब इसका कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, x की वैल्यू और y की वैल्यू कुछ होगी ही नहीं। तो इसको समझाने के लिए मैं एक टेबल का यूज़ करता हूँ जिसमें हम x और y की वैल्यू निकालेंगे। मान लो अगर मैंने x बराबर 0 रखा यहाँ पे, 2x बराबर 0 माइनस का 5y is equal to 7, x तो 0 ख़त्म, माइनस का 5y is equal to 7, y multiply में माइनस का 5 है किसमें आगे डिवाइड में, तो y की वैल्यू मेरी कितनी है माइनस का 7 अपॉन में 5, x ये रखने में y मेरा ये निकल के आ रहा है। इस बार मैंने y बराबर क्या रख के देखा 0, तो मैंने 2x y की जगह पे रख दिया 0 is equal to 7, multiply हो गई ख़त्म, x multiply में किस में आ जाएगा डिवाइड में, अगर इसे 0 रखा तो आंसर कितना है 7/2, यानी कि ये x और y अलग है, इसमें भी x और y अलग है। तीसरी बार और ट्राई करके देख लो क्या आंसर ये दोनों के अलावा कुछ और भी आता कि नहीं आता। मान लो मैंने x बराबर 1 रख लिया, ठीक है, x की जगह 1 माइनस का 5y is equal to 7, 2 1 जा 2 माइनस का 5y is equal to 7, plus का 2 ट्रांसपोज होकर तरह किसको आ जाएगा माइनस का, तो 7 में से 5 के माइनस प्लस का 5 मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में आ जाएगा कितना है माइनस का 1। अगर मैंने x बराबर रखा तो y मेरा कितना है माइनस का 1 आया। तो यहाँ पर टू सॉल्यूशन की कंडीशन को अगर देखा जाए तो दो के अलावा तो आंसर तीसरा भी आ रहा है, वो भी अलग आ रहा है, सेम तो नहीं आ रहा। नो सॉल्यूशन भी नहीं होगा, टू सॉल्यूशन भी नहीं होगा। यूनिक का मतलब एक ही आंसर आता, बट यहाँ तो अलग अलग आंसर आ रहे हैं। तो यानी कि अगर x और y की वैल्यू को मैं जितना मर्जी एज्यूम करता जाऊँगा मेरे आंसर अलग अलग आएंगे, तो इसमें आंसर हो जाएगा option C infinitely many solution. X और y को हम जितना x को रखेंगे y की वैल्यू निकलती रहेगी, हर बार डिफरेंट निकलेगा, सेम आंसर नहीं निकल पाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 में बोला गया है the equation 2x + 5 = 7 has a unique solution. उसका एक ही सॉल्यूशन होगा अगर if x और y होंगे, या तो दोनों नेचुरल नंबर हो या पॉजिटिव रियल नंबर हो, रियल नंबर हो या रैशनल नंबर हो। तो इस क्वेश्चन में यूनिक आंसर चाहिए, मतलब एक ही आंसर हो, उसके अलावा ना हो। ऐसे कौन सी कंडीशन को वेरीफाई करेगा? तो ऐसा सिर्फ एक ही कंडीशन बना सकता है नेचुरल के अंदर, क्योंकि पॉजिटिव रियल नंबर और रियल नंबर इनकी फैमिली बहुत बड़ी होती है, क्योंकि इनमें पॉजिटिव नंबर सॉरी इसमें तो सिर्फ पॉजिटिव आते हैं, जबकि इसमें पॉजिटिव, नेगेटिव, डेसिमल, फ्रैक्शन, ठीक है, बहुत सारी नंबर आते हैं इसके अंदर, जिसमें ये बहुत सारी कंडीशन को वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन नेचुरल नंबर की काउंटिंग शुरू होती है 1 से, 1 2 3 4 5 से लेके इन्फिनिटी तक चलती है। तो इसमें अगर मैं x बराबर 1 और y बराबर 1 रखूँ तो सिर्फ एक यही ऐसी कंडीशन है नेचुरल नंबर की जो इसको वेरीफाई कर सकती है। x की जगह 1 रखा, y की जगह 1 रखा, 7, 2 1 जा 2, 5 एंड 7, 5 और 2 7 आ रहे हैं। तो मतलब मेरी लेफ्ट हैंड साइड इक्वल आ रही है राइट हैंड साइड की, और 1 और 1 दोनों नेचुरल नंबर है। अगर पॉजिटिव रियल नंबर की बात करूं तो इसमें डेसिमल, फ्रैक्शन बहुत सारे नंबर आते हैं, ये भी कई सारी कंडीशन को वेरीफाई करते हैं। लेकिन हमें क्या बोला गया है, यूनिक सॉल्यूशन, एक ही आंसर आना चाहिए। तो ऐसे के लिए सिर्फ एक एक ही नंबर ऐसा है जो कि नेचुरल नंबर के काउंटिंग में इंक्लूड होता है, जो कि आंसर हमारा ए देगा। ठीक है, क्योंकि नेचुरल नंबर होते हैं दोनों के 1 1 और हमें यूनिक सॉल्यूशन चाहिए, तो एक यही कंडीशन है जो एक आंसर दे सकती है। क्वेश्चन नंबर 2 हो गया। क्वेश्चन नंबर 3 में देखो क्या बोला गया है, if 2 0 is a solution of the linear equation, इस इक्वेशन के सॉल्यूशन है तो बताओ k की वैल्यू क्या होगी। ये मेरी x की वैल्यू दे रखी है, ये y की वैल्यू दे रखी है। हमारी जो इक्वेशन है 2x + 3y = k है, तो हमें x और y की वैल्यू को पुट करना है। x की जगह 2, y की जगह 0, तो 2 दूनी 4, ये तो 0 के मल्टीप्लाई के ख़त्म हो गया। तो मेरे k की वैल्यू कितनी निकल के आ रही है, 4। k की वैल्यू कितनी आ रही है, 4। तो मेरा ऑप्शन हो जाएगा ए। और इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर 3 यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब डिस्कस करें क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 में देखो क्या बोला गया है, any solution of a linear equation in a two variable is of the form. हमें linear equation दे रखी है और इसके ये सॉल्यूशन दे रखे है, बताने इसका सॉल्यूशन कौन है। तो यहाँ पर इक्वेशन है 2x + 0y is equal sorry + 9 is equal to 0। 0 को y से मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा ख़त्म, प्लस का 9 जो है ट्रांसपोज हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, मल्टीप्लाई में किसका हो जाएगा, डिवाइड में, यानी x की वैल्यू मेरी कितनी आ रही है, माइनस का 9/2। Y की वैल्यू तो कुछ भी रख सकते हो यहाँ पे, 1 2 3 j k l m n कुछ भी रख लो, वो 0 से मल्टीप्लाई के फिनिश हो जाएगी। हमें फोकस करना है x पे, x हमें माइनस का 9/2 चाहिए। हमारा जो कोऑर्डिनेट होता है वो इस तरीके से होता है, पहले x का होता है फिर y का होता है। x की जगह हमें माइनस का 9/2 ही चाहिए, y की जगह पे यहाँ पे कुछ भी हो चाहे x Y Z कुछ भी हो सकता है y की जगह पे, बट x की जगह ये होना चाहिए। चेक करते कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है, का 9/2, इसकी जगह पे m आ रहा है। चलो आगे देखो, x की जगह 9/2, यहाँ पे n आ रहा है, यानी ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। आंसर कौन हो जाएगा? ए। y की जगह कुछ भी हो सकता है क्योंकि यहाँ पर कुछ भी रखेंगे 0 से मल्टीप्लाई होकर फिनिश हो जाएगा, बट x हमारा 9/2 ही रहेगा। आंसर हो जाएगा ए। फिफ्थ पार्ट बोला कि the graph of the linear equation 2x + 3y plus equal to 6 cut the y axis at the point, यानी जो कट लग रहा है वो वाई एक्सिस पे लग रहा है। अगर वाई एक्सिस पे लगेगा तो डेफिनेटली x मेरा कौन होगा? 0। x हो जाएगा 0, y होगा, समथिंग होगा बट नथिंग नहीं होगा, कुछ ना कुछ तो होगा। इक्वेशन दे रखी है 2x 3y is equal to 6, x की जगह मैंने 0 रख दिया, y का y 6, multi ये तो मल्टीप्लाई के ख़त्म, 3y is equal to 6, multiply में था डिवाइड में आगे y की वैल्यू कितनी आई? 2। तो मेरा जो कोऑर्डिनेट था वो क्या था? 0 y, y की वैल्यू आई 2, तो मेरा आंसर कितना हो जाएगा? 0 2। मैच करो, ऑप्शन हो जाएगा डी। ये मेरा क्वेश्चन नंबर 5 था। अब question number 6, the equation x is equal to 7 in a two variable can be written as, इस x is equal to 7 को हम किस तरीके से लिख सकते हैं हमें ये बताना है। तो मेरी जो इक्वेशन देखो यहाँ पर है 1x, कुछ भी नहीं तो 1 होगा, is equal to 7। इसके अंदर अगर मैं y लगाना चाहता हूँ तो y को मैं ऐसे ले सकता हूँ 0y, क्योंकि 0 को 7 से मल्टीप्लाई करूँगा, 0 को y से मल्टीप्लाई करूँगा तो वापस 0 हो जाएगा, तो यानी कि 0y लिखा जा सकता है। बस ऑप्शन मैच करना है, ये मैच नहीं हो रहा। B 1x 0y is equal to 7, 0x, यानी कि ऑप्शन मेरा मैच हो रहा है बी, आंसर हो जाएगा बी। तो क्वेश्चन नंबर 6 मेरा यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.